नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel sk agriculture में। किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में एक बार फिर से हम चने की खेती को लेकर बात करेंगे। और किसान भाइयों, जैसा कि हमको पता ही है और मैं फिर बताना चाहता हूँ कि हमारी जो चने की फसल होती है वो दो कारण से ख़राब होती है, यानी कि दो ऐसे कारण होते हैं मुख्य जिनकी वजह से हमारी चने की फसल में जो पैदावार है वो बिल्कुल घट जाती है। उसका जो पहला कारण होता है वो होता है पाला गिरना, यानी कि अधिक ठंड की वजह से भी हमारी चने की फसल इस तरीके से ख़राब होती है, जैसा अभी आप देख पा रहे हो वीडियो में कि ये जो चने हैं जब ये बन रहे थे, इनमें दाना भराव चल रहा था, उस टाइम पर अधिक ठंड की वजह से, पाला गिरने की वजह से ये सफ़ेद सफ़ेद पड़ गए, इनमें बिल्कुल भी दाना नहीं है। एक दूसरा कारण होता है बारिश की वजह से। जब हमारी फसल में फूल आ रहे हैं, फल बनना शुरू हो रहे हैं और हमने उसको पानी लगा के छोड़ रखा है और अत्यधिक पानी गिर जाता है फिर से ऊपर से बारिश की वजह से, तो भी हमारी चने की फसल जो है वो ख़राब होती है, क्योंकि उसकी ग्रोथ बढ़ना शुरू हो जाती है और जो फूल होते हैं वो झड़ना शुरू हो जाते हैं। तो इस साल ऐसी प्रॉब्लम आई बहुत सारे किसान भाइयों के सामने कि पाले की वजह से भी उनकी फसल ख़राब हुई। इसके अलावा जो है बारिश भी हुई भारत में बहुत सारे इलाकों में जहाँ पर चने की खेती किसान भाई करते हैं, तो उनके सामने अब ये समस्या आ चुकी है कि वो किस तरीके से अपनी फसल में पैदावार लें। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको एक उपाय बताने वाला हूँ जो अगर आप कर लेते हो तो आपको यहाँ पर थोड़ा बहुत फूल में और फलों में फ़ायदा आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि ये जो काम है ये जिन किसान भाइयों ने किया है उनको थोड़ा-थोड़ा यहाँ पर फ़ायदा दिखाई दिया है। तो छोटा सा काम है, ज़्यादा खर्चे वाली बात नहीं है, लेकिन फिर भी अगर आप इसको करते हो तो आपको अपनी फसल पर नए फूल भी देखने को मिलेंगे और कुछ नए चने जो हैं वो बनते हुए आपको दिखाई देंगे। ज़्यादा लेट नहीं करना है, ऐसा नहीं करना है कि आपके पौधे का टाइम पूरा हो जाए, पकना शुरू हो जाए पौधा और उसके बाद में आप ये काम करो तो भी आपको ज़्यादा फ़ायदा देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन अगर आपको ऐसा लगता है कि आपके पौधे की जो है अभी पौधा हरा भरा है, उसमें थोड़े बहुत फूल निकल रहे हैं, ऐसी कंडीशन पे अगर आपका पौधा है तो आपको एक काम करना है किसान भाइयों कि जो एन पी के का जीरो बावन चौंतीस आता है, जिसके अंदर बावन परसेंट फास्फोरस मिलेगा और चौंतीस परसेंट पोटास मिलेगा, उसको आपको एक किलो को एक एकड़ के चने पर स्प्रे करना है। 125 या 130 लीटर पानी आप ले लीजिए, उसमें आपको उसको मिला देना है। और अगर आपके फसल में अगर आपको इल्लियाँ वगैरह दिखाई देती है, इल्लियों की शंका है आपको, तो इल्ली की दवाई भी आप मिला सकते हो, अगर नहीं है तो नहीं मिलानी है। इससे क्या होगा किसान भाइयों कि जो फास्फोरस होता है वो अत्यधिक पानी की वजह से, अत्यधिक नमी की वजह से हमारे जो फसल की जो जड़ों को नुकसान पहुंचता है। तो फास्फोरस जब पौधे को मिलता है तो फास्फोरस का मेन काम यही होता है कि वो पौधे की जड़ों का विकास करता है।
तो जब पौधे की जड़ों का विकास होता है, नई नई जड़ें निकलना शुरू होती है, नई नई ब्रांचेस निकलना शुरू होती हैं, तो पौधे में भी कुछ टहनियाँ आती हैं नई नई, उस पर आपको जो है फिर इस प्रकार से नए नए फूल बनते हुए आपको दिखाई देंगे। तो ये मेन काम होता है फास्फोरस का। इसके अलावा इसमें चौंतीस परसेंट पोटेशियम भी होगा। तो पोटेशियम क्या करता है कि जो पहले वाले जो चने होते हैं कुछ इस प्रकार के, जैसे आपको पहले वाले कहीं कहीं पर पौधे के चने दिखाई देते हैं, तो उनमें क्या होता है कि पोटेशियम की कमी की वजह से जो चना जो है अंदर जो दाना है वो अच्छे से भराव नहीं हो पाता है। तो जब आप जीरो बावन चौंतीस डालोगे तो चौंतीस परसेंट पौधे को पोटास मिलेगा। तो जो भी दाने हैं, मतलब जो भी चने आपके पौधे पर बने हुए हैं, उनमें जो है दाना भराव जो होना है वो शुरू हो जाएगा और अच्छी तरीके से दाना भराव होगा। तो जीरो बावन चौंतीस जो है किसान भाइयों, ये बहुत ही अच्छा खाद है, एन पी के का आता है, वाटर सोल्यूबल आता है, पानी में डालते ही घुल जाता है। तो इसका उपयोग अगर आप अपने चने की फसल पर करते हो तो यहाँ पर आपको थोड़ा बहुत फ़ायदा जो है वो दिखाई ज़रूर देगा। तो उम्मीद करते हैं किसान भाइयों, इस वीडियो में जो भी जानकारी आपके साथ शेयर की गई है वो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक से सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलते हैं अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।